लोकसभा चुनाव 2024 में अब कुछ महीने ही बाकी हैं। इस बीच खबर आ रही है कि एक बार फिर कांग्रेस नेता राहुल गांधी यात्रा पर निकलने वाले हैं। सूत्रों की माने तो भारत जोड़ो यात्रा 2.0 की शुरुआत गुजरात के पोरबंदर से हो सकती है, तो वहीं यह यात्रा त्रिपुरा के अगरतला में समाप्त हो सकती है। खबरों के मुताबिक इस यात्रा के लिए 15 अगस्त या 2 अक्टूबर की तारीख तय की जाने की संभावना है, यानी 15 अगस्त या 2 अक्टूबर से ये यात्रा शुरू हो सकती है। इस बार भारत जोड़ो यात्रा की कमान राहुल गांधी ने संभाली हुई है। यात्रा के शुरू होने की तारीखों पर अभी विचार किया जा रहा है। हालांकि दोनों ही तारीख बेहद खास है। एक दिन देश का स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा तो वहीं दूसरा दिन राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती का दिन है। तो वहीं इस यात्रा का रूट 3000 किलोमीटर से ज्यादा लंबा है। इसके साथ ही आने वाले समय में राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं। चुनावों के चलते कई बड़े नेता इसमें व्यस्त होंगे, तो संभावना जताई जा रही है कि यात्रा 2 अक्टूबर से पहले शुरू हो सकती है। भारत जोड़ो यात्रा के पहले संस्करण में यूपीए गठबंधन में शामिल दलों के कई नेता शामिल हुए। सूत्रों का मानना है कि भारत जोड़ो यात्रा 2.0 में विपक्षी दलों के नेताओं के शामिल होने की संभावना है, यानी कि भारत जोड़ो यात्रा में इंडिया भी नजर आएगा।